बिसमिल्लायरामानेरहीम आज का हमारा जो टॉपिक है ये है फंक्शनल इंग्लिश पेपर पैटर्न बीकॉम पार्ट वन के हवाले से और इसमें टाइम आपको इसी तरह तीन घंटे का होता है है 100 मार्क्स का पेपर होता है 40 नमबर वाला पास होता है अब कुछ उपर ये कुछ इंपूर्टन एक नोट लिखा होता है जो आपको ध्यान से पढ़ना होता है वो कहता है कि attempt 5 questions in all पांच questions ही आपने total attempt करने है selecting 3 from section A and 2 from section B तीन आपको section A से लेने है और दो आपको section B से लेने है all questions carry equal marks सारों के equal marks है यह यह बीस बीस नमबर के है over attempt fill altogether be ignored अगर आपको over attempt करते हैं तो उसके अंदर यह नहीं देखा जाएगा कि आपके पिछले में आठ थे और अगले में 9 है तो 9 वाला ले ले लें और 8 फुच्चो दे ऐसा नहीं होता आपने पहले वाले में जायदे हैं तो पहले वाला कंसेटर होगा पहले वाले में काम है तो भी पहले वाला कंसेडर होगा पार्ट्स इस कम्पलीट पहला जब तक यह नहीं आपने करना के आपने कुशन नमबर एक स्टार्ट किया उसके आपने ए पॉर्शन बी पॉर्शन सी कर लिया अब आपको डी और ए आते हैं अब आप करोगे के चलो ठीक अगला सवाल कर लेते हो अगले फिर उसकी हेडिंग देखर और फिर उसका डी और ए बाद में कर दिया ऐसा नहीं है आपको एक क्वेशन जो आपने पहला स्टार्ट किया है तो अगर उसके पांच पॉर्शन है या चार पॉर्शन है अगर चार हैं तो चारों आपने फिनिश करके दूसरा क्वेशन स्टार्ट करना है यह बात आपने जहर्ण में रखती है अगर इस तरह आप फॉलो नहीं करते हैं इन्स्टॉक्शन को यह जो बताई की है तो फिर आप सोच चोगे कि 80 आजेंगे लेकिन आते 40 है और उसकी वज़ा यही होती है तो आईए हम इसको देखते हैं section A जो है जिसमें से उसने कहा था के तीन question आपने attempt करने हैं पांच में से वो क्या कहता है यह है section A इसमें से 3 out of 5 question आप attempt करेंगे question number जो 1 है यह short definition example के साथ पूछी जाती है और यह आपको parts of speech से ज़्यादा तर आती होती है यह नहीं वो noun को पूछ लेगा abstract noun की definition पूछ लेगा adverb of time पूछ लेगा adjectives पूछ लेगा conjunction पूछ लेगा तो इस तरह करें कुछ सी भी आपको definition जो है वो यहां से पूछी जासे थी यह जातर parts of speech में से आते हैं यह 5 आते हैं और 5 के 5 ही करने होते हैं about of 5 का मतलब है कि 5 आएंगे और 5 की 5 ही करने होगा इसके अंदर किसी तरह की option नहीं है 10 number का यह होगा तो यह तो होगी short definition जो के parts of speech से पूछी जाती है दूसरा जो होगा do as directed अभी जो do as directed है जैसे statement लेचे आएगी उसकी उपर कुछ लिखा होगा कि आपने इसके साथ क्या करना है अब वो जो लिखा होगा न वो in में से कोई एक हो सकता है right degree of given word जैसे वो कहता है good इसकी third degree लिखते है तो आप good, good or goodest तो होगा नहीं अब good, better, best होगा तो इसका मतलब क्या होगा कि best आप लिखते हैं कि third degree of the good is best that's it होती है ना adjectives के degrees होती है adverbs के degrees होती है adjective की आपने जो अगर उसने third degree पूची उसने second पूची अगर वो third दे के आपसे first पूच लेता है तो बारकर degree जो है वो given word की पूची जा सकती है तो वो आप यहाँ पे बताएंगे उसकी बाद है correction of the sentence एक sentence लिखा हो गया और आपको का जाएगा कि अगर यह घल्त है तो इसको ठीक करने है और अगर ने ठीक है तो पर यह लिखतो है तो आपने sentence की correction करनी होती है यह rules पता होंगे तो आप कर पाऊगे telling the mood of the sentence आपने उसका mood बताना है कि इसका कौन सा mood है अब वो mother what किस तरीके से होता है या उसका just like आप कहए दो कि यह इस तरह भी होसाता है कि यह affirmative sentence है यह negative sentence है यह indicative sentence है यह declarative sentence है यह exclamatory sentence है यह और आपके पास होते है imperative sentence है तो इस तरह करके जो उसकी form होगी जो उसका mood होगा वो आप बता देंगे कि this is a this kind of a sentence changing into another sentence आपको एक tense देगा for example वो कहते देदा है कि we they ate mango ठीक है अब आपको कहते है कि इसको negative past indefinite का negative बना दे आप क्या कर देंगे they did not eat mango कहानी खतम हो जाएगी तो यह निए एक tense से दूसरे tense की form में change करने के लिए आपको आ सकता है तो या तो tense change करने के लिए कहेगा या उसका mod बताएंगे आप उसका या आप उसकी correction करेंगे या आप उसको degree change करेंगे इस तरह के तो यह इनको कहते हैं do as directed तो यह 10 नंबर के यह होंगे इसमें भी आपको किसी तरह की कोई option नहीं होगी पांच होंगे तो पांच के पांच ही करने होगे तो मतलब कि यह आपका a b portion के शकल में आ सकता है इस तरह के से तो यह definition हो जाएंगे ठीक हो यह definition और यह उसके कुछ do as directed तो यह 10 नंबर इसके 10 नंबर इसके 20 नंबर के यह question हो गया यह अगर आपने यह पहला question करना है तो इसका a part और b part दोनों करने है अगर तो आपको आता नहीं है skip कर तो अलग बात है लेकिन यह नहीं करना है a part यहां कर दिया दूसरा question कर रहे कि उसका फिर b part आपने पहले का फिर बात में कर दिया वो गलत होगा उसके marks नहीं मिलेंगे question number 2 है इसका a part है change the number change the numbers यह क्या होता है change the numbers मदब आपको singular दिया हुआ है तो उसको plural कर दो और अगर plural दिया हुआ है तो उसको singular कर दो तो यह singular plural अगर आपको आते है जैसे wife है तो plural बनता है इसका wife का wives इसे तरीके से आपके पास थीफ है उसका भी तो इस तरह करके जो plural होंगे वो ball तो balls इस तरह के कोई से भी आपको वो change कह सकता है कि जिसका बताते हैं अब furniture है कुछ के बनता ही नहीं है लिखा होता है furniture और लिखा होता है चेंज प्लूरल तो हम कहते हैं लोग यह कौन से मुश्किल है furniture तो furniture हालांकि अपने गल्द कर दिया हालांकि furniture जो है उसका plural होता ही नहीं है वो category है ठीक है chair का chairs होगा table का tables होगा लेकिन furniture यह category का नाम है furniture होता ही नहीं है furniture ही singular है और furniture ही plural है information तो अक्सर लोग कह देतें informations ठीक है तो knowledge knowledges यह abstractions है इनके plural नहीं बनते तो यह आपने यह ध्यान से इसको करना है कुछ ऐसी होगी जिसका singular दिया होगा plural आप बना दोगे कुछ ऐसी होगी जो plural होगे तो उनका बनता है नहीं है तो हमने बना के आ जाना है तो यह थोड़ा सा ख्यार रखना है तो यह इस तरह का यह पार्ट होगा इसके अंदर आप चार पॉर्शन आने हैं दूसरे एक तो होगा चेंज नंबर उसके बाद चेंज जेंडर्स जेंडर्स मतलब कि आपके बास यह उता है नहीं वह जो उर्दू में मुजखकर मौनास आते थे तो यह वह वाले हैं कि आपके पास जो है वह यहां पर जैसे मेल लिखा हुए तो आप क्या करोगे फीबेल मैल लि यह पांच आने पांच के पांच करने यह भी पांच आने पांच के पांच करने किसी तरह की कोई option नहीं है transform into the abstract noun एक आपको noun वो देगा यह को यह आपको verb देगा और वर्ब को आपने यह कोई adjective उसने दे दिया तो वो कहेगा आपको इसको abstract noun में change कर दें या अगर आपको abstract noun नाउन दे देगा और फिर वो आपको कहेगा इसको आप वर्ब में चेंज कर दें होता है ना जिससे एडवाइस और एडवाइस अब उसने आपको दे दिया है एडवाइस और वो कहता है इसको आप नाउन में चेंज करें एडवाइस का एडवाइस हो जाए तो मैं लगी एक एक हैसा रप के तोर पर आ रहा है और एक हैसा नावन के तोर पर आ रहा है तो यह आप इस तरीके से change करोंगे यह भी आपको PUNCH given होगे पांच के पांश करने हैं पांच नमबर के यह होँगे और उसके बाद Give Synonyms कुछ वर्ड्ज यह ग्योंगे और आपको उनको synonyms में उनके synonyms लिखने होंगे तो ये भी 5 होंगे और 5 के 5 ही करने है ये थोड़ा सा technical सा portion होता है और इसमें है भी ज़्यादा इसलिए ज़्याद तर students की attempt नहीं करते हैं लेकिन ये अगर आप कर दें तो इस पे बड़ा short तरीके से आपका paper attempt हो जाते है उसके बाद है number 3 के तीसरा question अब इसका A part B इसके भी चार option है portion है चार इसके अब इसका A जो है वो है insert the correct article articles आपके पास होते हैं definite, indefinite articles जैसे A, N, The अब आपको इन में से कोई ये put करना होगा इसके अंदर अब N है मतलब जैसे A, N, Apple ठीक है अब इसके अंदर ये accordingly आपने इसको use करना है तो ये 5 होगे 5 के 5 करना है दूसरा है जी insert correct preposition off, on, over, under, in, to होते हैं ये आपको उसमें से सही आपको ये put करना होते है insert the correct form of verb सही verb put करना होते है sentence इसके अंदर और की one word substitution one word substitution होता है के the one who does not believe in God तो आप लिख देंगे atheist अब जो atheist होता है वो वो बना होता है जो अल्ला ताला की जात पर यकीन नहीं रखता तो atheist है तो आप उसको क्या कर दोगे वहां पर लिख दोगे atheist you know sentence दिया गया होगा उसको आपने one word substitution करना होगा इस तरीके से आजाएगे यह सारे उसके बाद है जी number four और इसके अंदर है chain narration ये भी आपको पांच आएंगे पांच के पांच करने होगे ये वैसे portion attempt करना चाहिए वाला chain narration, chain voice वाला इसके उपर वीडियो हम लोग ने अपलोड की हुई है बिल्कुल जाए टॉप पे जाएं तो सबसे टॉप पे ये वीडियो फिलाल तो शो हो रही है तो उसमें इसमें डारेट दियेगे होगे इंडारेट कर देना है तो इसको डारेट कर देना है जाद तर ये होता है कि सेंडेंस आपके पास गिवन होता है यहां पे डारेट फॉर्म में और आपको इसको इंडारेक्ट फॉर्म में करना होता है तो ये पांच आएंगे पांच के पांच करने होगे चेंज वाइस होगा एक्टिव पैसे ये भी पांच आएंगे पांच करने होगे इतना ही फराइक है कि छोटे बच्चों को option दी जाते हैं और आप लोगो यहां पर option नहीं दी जा रही option की में जुरूत भी नहीं है लेकिन मुश्किल हमें फिर भी लगता है इतना कुछ करने के बावजूत question number five इसका a और भी पार्ट है दो पार्ट है इसमें कहता है use correct pair of words in the sentences given below अब वो क्या होगा यहां पर इस तरह करके pair of words दिए क्यों इसेंपल मैंने दिए कि we earn a lot of cash we earn a lot of profit या profit दोनों के मीनिंग तो sound तो सही है profit profit लेकिन यह profit profit हूट के लिए इस्तमाल होता है यह profit जो यह इसका इस तरह करके आपको यह option दी गई होंगी दो option हर एक के दो दो प्यास ऐसे ऐसे प्यास देंगे होंगे आपको sentence बनाओगा simple आपको उसमें से इसको पढ़ने के बाद आपने कैस करना है कि यह वड़ा सही है यह वाला सही है तो यह आपको 10 आएंगे 10 में के 10 ही करन लो जी क्योंगे 5 question इसमें से आपको 3 करने अप कौन कौन से करने चाहिए पहला question लाजमी अटेम्ट करना चाहिए यह वाला आता है तो आप करें और नहीं तो छोड़ दें यह वाला आता है तो करें नहीं चोड़ दें और उसके बाद पिर चौता पांच और आपको करने है तो चौता भी करें और पांच भी करें तो तीन question आपके attempt हो जाएंगे इसमें से तीन ही करने है अगला जो portion है उसमें आपको तीन question आएगा और आपको दो attempt करने है इसमें च्छटा question आएगा general question about the pressy writing definition define pressy and write its rule यह एक सर question आता होता है यह वाला कि pressy के rules और उसके बारे में जैसा कि यह लिखा हूँ है यह 20 नमबर का दूसरा होता है comprehension passage in the pressy writing एक passage दिया गया उसके आपको question answers देने होते हैं last पर जो questions ही होते हैं और फिर आपने उसकी last पर pressy pressy होते है short form जिसमें बात भी कमल हो जाए और कोई importer बात निकले भी ना तो यह 20 नमबर का one third जिसे हम कहते हैं कि paragraph का आपको लिखना होता है तो यह 20 नमबर की आएगी और फिर आखरी होता है essay writing यह चार में से एक करना है और यह 20 नमबर का होगा तो इसमें से आप चाहे ऐसे कर लो चाहे यह दो कर लो ज्यादार लोग जो है वह यह पहले दो वाले question आपके मर्जी है जो से आपको आते हो इसमें से आप पर टेम्ट कर सकते हैं तो यह 8 question होगा और 8 में से 5 करने हैं लेकर दो section बने हुए किसी तरह को कोई मजीर भी अगर आपका कुछ सवाल है तो आप हमें question लिख सकते हैं और हम कोशिश करेंगे उसको answer देने की यह थी आज के वीडियो अगर आपको लगी अच्छी तो आप फिर इसको कर सकते हैं